नई सुबा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजे हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजे हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubah.org असलाम वालेकुम नई सुबा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ आईशा एहमद आज हम आपको बिर्यानी बनानी की रेसिपी सिखाएंगे बिर्यानी बनानी के लिए चिन अज़ा की जरूवत है उसमें चिकन एक किलो चावल एक किलो आलू तीन पाव टिमाटर आदा किलो हरा धनिया एक बंच, पुदीना एक बंच, हरी मिर्चें दस से बारा अदद अद्रक लेसन का पेस्ट दो टेबिल स्पून, सुर्ख मिर्च पाउडर दो टेबिल स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च एक टेबिल स्पून, पिसी हुई काले मिर्च एक टी स्पून, पिसा हुआ गरम मसाला एक टी स्पून, हल्दी एक टी स्पून, प्यास डेड़ पाओ, साबित काली मिर्चें दस से बारा अदद बड़ी इलाईची दो अदद सब्स इलाईची तीन अदद दारचीनी स्टिक दो अदद लॉंग तीन अदद सफेद जीरा एक टेबल स्पून काला जीरा एक टी स्पून पिसी हुई जैफल जवतरी कौटर टी स्पून आलो बुखारे दस से बारा अदद दही एक पाव तेज पत्ता दो से तीन अदद बिरियानी एसंस हाफ टी स्पून ओल एक कप बनाने का तरीखा सबसे पहले चावलों को अच्छी तरीखे से दो कर भिगो ले अगर बास्मती राइस हैं तो आदी घंटे के लिए भिगोएं और सेला चावल हैं तो इसको आप तकरीबन दो से धाई घंटे के लिए भिगो कर रख दे अब सबसे पहले एक देखची में एक कप ओईल डालकर प्यास को स्लाइसिस में काटकर उसमें डाल दे जब ओईल अच्छी तरीखे से गरम हो जाए और प्यास पकने लगे और प्यास का रंग चेंज हो जाए और उसमें सॉफटनेस आ जाए तो इस वक्त इसमें आप डेल टेबल स्पून सफेज जीरा साबित काली मर्ची एक बड़ी इलाईची छोटी इलाईची लॉंग दारचीने स्टिक्स डालकर इसको अच्छी तरीखे से भूने जब प्यास सुर्ख हो जाए और उसमें से खुश्पू आने लगे तो इसमें दो टेबल स्पून पिसा हुआ अधरक लेसन का पेस शामिल करके इसको अच्छी तरह से भूने जब प्यास और अधरक लेसन भून रहो तो आपने एक सादा प्याला लेना है इस प्याले में आपने दो टेबल स्पून सुर्ख मर्च पाउडर एक टी स्पून काली मिर्च पाउडर दो टेबल स्पून सुका धनिया पाउडर और एक टी स्पून पिसा गरम मसाला और हल्दी शामिल करके इसमें थोड़ा सा पाने डाल कर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें अब जैसे ही अधरक लेसन भून जाए तो ये लिक्विट वाला फूरा अमसाले का पेस्ट आप इसमें शामिल कर दें इसमें शामिल करने के बाद आप थोड़ा सा पानी मजीद शामिल करके प्याले में जितना मसाला है सब बरतन में डाल के इसको अच्छी तरह भूने अब आलू कोược की शकल में काट लें और पिर इसको तोड़ा पानी में डिप करके रखते हैं टेमाटरों को धू कर चॉप कर लें और मसाले के बाद अब इसमें टेमाटर डाल दें टेमाटर को अच्छी तरह से पकाएं और जब ये पकने लगे तो थोड़ी देर के लिए धकन धक के स्लो आंज कर लें अब आप एक प्याले में दही निकालें दही निकालने के बाद आप इसमें काला जीरा बचा हुआ सफेद जीरा और जो भी खुश्क मसाले जिसमें कुट अब अच्छी तरीखे से देखची में जो टेमाटर हैं उसको चमक्चे से प्रेस कर दें जिब टेमाटर अच्छी तरीखे से प्रेस होके सॉफ्ट हो जाएं तो आपने ये कटे हुए आलू इसमें शामिल करके अच्छी तरह से भूनने हैं आलू के भूनने के साथ आप च चिकन शामल करके इसको भूने, इसके बाद इसमें आप आधी गटी चौप हराधनिया, आधी गटी पूदीना और 6-8 हरी मर्चे चौप करके इसमें शामल कर दें और इसको अच्छी तरीखे से भूने, चिकन अपना पानी खुद छोड़ेगी, इस टाइम पर यहाँ पर जामक शामल कर दें और इसको अच्छी तरह से भूने, इसके बाद इसको हल्की आँच पर पकने के लिए छोड़ने, अब चिकन अपना पानी खुद छोड़ेगी और इसके बाद अच्छी तरीके से मसाला भूनता जाएगा, आपने फिर देख्ची का ढखका नटाना है औ इसको अच्छी तरह से चंचा चला के फिर भूने और इसको फिर हल्की आँच पर छोड़कर पकने दे, थोड़ी देर में आईल और मसाले भूनेंगे और चिकन गलना शुरू हो जाएगा, जब चिकन इतना गल जाए कि वो अराम से टूट जाए और आपको अंदाजा होके इसमें हल्की सी कसर रह गई है, तो जितने बचेवे खुश्क मसाले जो आपने दही में शामिल किये थे उसको अच्छी तरीके से फेंट के ये दही इस टाइम पर चिकन में और आलों में शामिल कर दे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करें, अब एक दूसरे चूले पर अगर चावल एक किलो हैं तो आप पांच किलो वाला बर्तन लीजिए और उसके अंदर आप तक्रीबन तीन किलो पानी चड़हा दें बॉयल होने के लिए, जब पानी में उबाल आ जाए तो आपने इसमें चावल शामिल कर देना है, चावल शामिल करने के बाद आप इसको तो हिला कर इसमें नमक डाल दें, चावलों में इतना नमक डालें के पानी नमकीन हो जाए, जब चावल उबल रहे हों तो इसमें आप थोड़ी काले मिर्ज, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हरा धनिया पुदीना शामिल कर दें ताके चावलों में एक अच्छी सी जब चावल उखे, जब चावल अच्ची तरीख के से पक जाएं तो आप उसको चेक करें की कआवलों Tub में कोई कनी गाएक, ख़ते हैं आँच तेज मत कीजेगा इसके बाद इसमें थोड़े से दूद में जर्दे का रंग शामिल कर दें या पानी में बहुत थोड़ा सा लीजेगा जैसे तीन से चार टेबिल स्पून अब इसमें अच्छी तरीखे से जर्दे के रंग को मिक्स करके सालन में शामिल कर दें और फिर चम्चे से हिला दें इसको मजीद 10 से 15 मिनिट पकाएं हलकी आँच पर और उसके बाद चूला बन कर दें अब चावलों वाले पतीले में सबसे पहले कोर्मे की लेयर बिचाएं कोर्मे की लेयर बिचाने के बाद आप चावलों की एक लेयर इस पर लगा दें चावलों की लेयर लगाने के बाद आपने यहां दुबारा कोर्मे की लेयर लगानी हैं अब कोर्मे की लेयर लगाने के ब आप इहां पर बागी बचा हुआ हर अधनिया पुदीना और हरी मिर्चे थोड़ी सी छड़क दे इसके बाद दुबारा बच्चे हुए चावल डाल कर उपर से बकाया तमाम कोर्मा डाल दीजिए इसके बाद चलने में जो थोड़े बहुत चावल बचे हुए हैं उसको कोर्मे की पतीली में डाल कर उसको अच्छी तरह से मिक्स करें और इन चावलों को भी पतीले में डाल दें इसके बाद पहले से एक चूले पर तवे को रख दें जब आप चावलों पर लेयर लगा रहे होंगे उसी वक्त आप चूले पर तवे को रख दीजिए ताकि तवह अच्छी तरह से गरम हो जाए अब चावलों वले पतीले पर ढकान ढकार इसको दम पर लगा दें अगर आपके पास मजीद हराधनिया पुदीना है तो उसको उपर कम्प्लीट छिड़क दें और अब धककन धकके इसको दम के लिए छोड़ दें तक्रीबन 15 मिनिट बाद आपने इसके उपर थोड़ा सा बिरियानी एसेंस दाल देना है अगर आपके पास बिरियानी एसेंस तो कोई बात नहीं इसको ऐसे ही दम पे छोड़ दे और 20 मिनिट बाद चूले को बन कर दे चूले को बन करने के बाद भी 5 मिनिट धकन को ऐसे धका रहने दे उसके बाद इसको खोल के अच्छी तरह से मिक्स करें और गरम-गरम बिरियानी रायते और सलात के साथ पेश करें अगर आप चाहते हैं इस बिर्यानी में थोड़ा डिफरेंट फ्लेवर लाएं तो जब हमने दही में दूसरा मसाला शामिल किया था तो वो मसाला आप स्किप करके इसकी जगा पर दो टेबिल स्पून कोई भी बिर्यानी मसाले का पैकेट जो है उसको शामिल करें इंग्रीडियन्स तमाम यही होंगे लेकिन जाइफल जावतरी स्किप कर दीजेगा बाकी तमाम साधे इंग्रीडियन्स के साथ अगर आप कोई भी बिर्यानी मसाले का फ्लेवर शामिल करते हों जैसे सिंधी बिर्यानी मसाला और कोई बंबई बिर्यानी मसाला शामिल कर दें तो ये आपकी अपनी मर्जी है ये थी हमारी बिर्यानी की रेसिपी अगली रेसिपी के साथ दुबारा हाज़र होंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालूमाति मवाद आपके लिए नई सुभा की जानिब से पेश किया गया हमारे कॉंटेंट से मुतालिक अपनी आरा के इजहार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराय इस्तमाल कीजिए